उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और पंजाब सहित पाँच राज्यों में विधानसभा चुनाव भले ही अगले साल मार्च और मई महीने में होने वाले हैं, लेकिन चुनाव आयोग अभी से सक्रिय है। आयोग ने बुधवार यानी कि तीन अक्टूबर को ही इन सभी राज्यों में अधिकारियों के स्थानांतरण और तैनाती को लेकर दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं। आदेश में कहा गया है कि चुनावों में सीधे तौर पर नहीं जुड़ने वाला कोई भी अधिकारी अपने गृह जनपद या फिर उस जनपद में नहीं रहेगा जहां वो लंबे समय से तैनात हो। बताया गया है कि आयोग ने इसके दायरे में आने वाले अधिकारियों का ब्यौरा भी जारी किया है। साथ ही इसके अमल की रिपोर्ट आयोग को 31 दिसंबर तक उपलब्ध कराने के निर्देश दिए गए हैं। चुनाव आयोग ने उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब, गोवा और मणिपुर के मुख्य सचिवों को दिए गए निर्देश में बताया है कि गोवा में 15 मार्च, मणिपुर में 19 मार्च, पंजाब में 27 मार्च, उत्तराखंड में 23 मार्च और उत्तर प्रदेश में 14 मई को मौजूदा विधानसभा का कार्यकाल समाप्त हो रहा है। साथ ही ये भी साफ किया गया है कि इन तीन वर्षों की गणना कब से की जाएगी। उत्तर प्रदेश में 31 मई 2022 की अवधि तक इनकी गिनती की जाएगी। उत्तराखंड, पंजाब, गोवा और मणिपुर में 31 मार्च 2022 तक इस अवधि की गणना की जाएगी। साथ ही चुनाव आयोग की घोषणा से पहले राज्यों में अधिकारियों की तैनाती को लेकर उठने वाले सवालों से पहले ही आयोग ने सभी राज्यों को सतर्क कर दिया है। आयोग ने साफ किया है कि राज्य के कौन-कौन अफसर और कर्मचारी इस दायरे में नहीं आते हैं। इनमें राज्य मुख्यालयों में तैनात अधिकारी और कर्मचारी के अलावा डॉक्टर, इंजीनियर, प्रिंसिपल, शिक्षक आदि सब शामिल हैं जो चुनाव कार्य में शामिल नहीं हैं। हालांकि आयोग ने कहा कि इनमें यदि किसी के खिलाफ राजनीतिक आधार पर जुड़ाव रखने की कोई भी शिकायत मिलती है और जांच में वो सही पाई जाती है तो आयोग के निर्देश पर न सिर्फ स्थानांतरण किया जाएगा बल्कि उनकी विभागीय स्तर पर कार्रवाई भी प्रस्तावित की जाएगी।
वाड़ी होम फर्निशिंग। यहाँ आपकी सुविधा के अनुसार हर चीज़ उपलब्ध है। फैंसी पर्दे से लेकर गद्दे तक और bedsheet, pillow, curtain rod, blanket, sofa cloth सभी रीजनेबल प्राइस में उपलब्ध हैं। संपर्क करें नियर होटल रिया पैलेस, छड़ायल चौराहा, गैस गोदाम रोड, हल्द्वानी।